देखें अगर आप तत्थियों की बात करें, राजनीती की बात तो एक अलग है, मगर तत्थे आप भी जानते हैं और हर मीडिया चैनल जानता है क्योंकि हर चैनल नॉड़ा में है, कि जितने हालात नौइडा, ग्रेटर नौइडा में खराब हैं, गुडगाओं में खराब हैं, फरीदाबाद में खराब हैं, उतने तो दिल्ली में भी नहीं है, वहां तो योगी जी की भरती जनतापाटी की सरकार है, नौइडा, ग्रेटर नौइडा में, हर्याना, फरीदा करिंसाबाद गुड़गाओं के अंदर क्षटर साप की भरती जंता पाटी की सरकार है तो ये बार-बार दिल्ली वालों को बदनाम करना जो यह वो ठीक नहीं है। गाड़ें दिल्ली वाले चलाते उससे ज़ादा गाड़ियां गुड़गायों के अंदर ग्र्लेटर नौइडा के यंदर लोग चलाते यह बात सब समझते लुथ ऐक लोगा यी तर बिजली जो है जन्रेटरों से आती है और डीजल जन्रेटर से आती है दिल्ली के अंदर इट के भटे बैन है पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री बैन है हमारे थर्मल पावर प्लांट वर्शों से बैन है और जो आसपास के राज्जी है क्या उन्होंने थर्मल पावर प्लांट बैन किये नहीं कि हर्याना में चल रहे हैं, उत्रप्रदेश में चल रहे हैं, पॉलूटिंग इंडस्ट्री दोनों में चल रही है, दिल्ली में CNG बसे हैं और अब इलेक्ट्रिक बसे आ गई है, क्या यूपी ने इलेक्ट्रिक बसे लिया है, क्या हर्याना इलेक्ट्रिक बस लिया है, तो ये बार-बार ये कहना कि दिल्ली वाले ज़्यादा प्रोलूशन करते हैं ये गलत है इसको बदलना चाहिए और अगर सब राज्ये और केंद्र सरकार मिलके काम करेगी तो ही आप इस सलूशन को कर सकते हैं वरना आप यह कहें कि साथ दिल्ली में अरविंद केजरिवाल की वे से पूरे उत्तर भारत में प्रोडूशन फैल रहा है ये तो एक मजाकी बात है मैं आपको यह बता सकता हूं भारत के नक्षे पे आपको दिल्ली ढूंडने से भी नहीं मिलती है दिल्ली जैसी छोटी सी सरकार इतने छोटे से राज्ये को चलानी वाली सरकार क्या ऐसा क कर दे कि पूरे उत्तर भारत का प्रोडूशन का मुझा है हम तो सब कुछ कर रहे हमारे आप देख सकते हैं दिन राज जो है छड़काओ की जाती है पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री बैन हो चुकी है जितने भी पब्लिक वाहिकल है या तो सी एंजी पे हैं या आप जादा हाउसिंग क्लोनियों में चल रहे हैं अटके साने पिछले सालों के मुकाबले पराली जो है पंजाब के इंदर कम हुई है मगर केंदर क्या मदद कर रहा है केंदर से पंजाब की सरकार ने कई बार कहा कि आप कुछ पैसा दीजिए ताकि किसानों को सबसेड़ी दी जा सके बड़ केंदर जो हाथ चाड़ देता क्या केंदर की कोई जिम्मेदारी